नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप सभी को ऑलरेडी पता ही है कि छत्तीसगढ़ बिजली विभाग में परिचालक लाइन की भर्ती होने वाली है, जिसे लाइन मैन भी कहते हैं। इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है, परंतु उन में बताई गई कुछ बातें सही नहीं थी, क्योंकि उस समय अनुमान के आधार पर बताया गया था और ये भी कहा गया था कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन से स्पष्ट हो जाएगा और ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपके सामने है। यहाँ पे तारीख डली है 12 अगस्त 2021, लेकिन आज है 19 अगस्त 2021 और ये आज आपको बताया जा रहा है। और इसमें महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि 21 अगस्त 2021 मध्याह्न 12 बजे से आप ऑनलाइन आवेदन www.cspc.co.in में जाकर कर सकते हैं। अंतिम तिथि 20 सितंबर 2021 रात 12 बजे से पहले तक। तो महत्वपूर्ण चीज़ें यहाँ पे आज स्पष्ट हो जाएंगी। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, विज्ञापन है, तो यहाँ से सब चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। जैसे क्या यह पद संविदा पद है, इसमें वेतन क्या है, कार्य क्या होता है लाइनमैन का, आवेदन कैसे करना है, आयु सीमा कितनी होगी और इसी तरह की बहुत सारी जानकारियाँ आपको वीडियो में मिल जाएगा। तो वीडियो को अंत तक देखिए। सबसे पहले आपको डेट बता बता दिया गया कि प्रारंभिक तिथि क्या है ऑनलाइन आवेदन की और ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है और कहाँ जाकर करना है ये बता दिया गया। तो ऑनलाइन आवेदन करना है cspc.co.in में जाकर 21 अगस्त 2021 से दोपहर 12 बजे से शुरू होगा, ठीक है। और अंतिम तिथि है 20/9/2021 रात 12 बजे से पहले तक। अब हम आगे की जानकारी देखते हैं कि यहाँ पे जो ये रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़, दुर्ग, राजनांदगांव क्षेत्र के लिए परिचारक लाइन के पद पर कार्य करने के इच्छुक निम्न अनुसार अर्हता वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। अन्य जानकारी ये है कि जैसे सरगुजा संभाग और बस्तर संभाग में वहाँ की स्थानीय निवास प्रमाण पत्र प्राप्त अभ्यर्थी ही आवेदन कर पाएंगे, लेकिन आप अगर वहाँ के निवासी नहीं हैं तो आप यहाँ कर सकते हैं। ये सभी के लिए ओपन है, रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़, दुर्ग, राजनांदगांव क्षेत्र में। तो ध्यान, तो ये उसी का विज्ञापन है, रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़, दुर्ग, राजनांदगांव क्षेत्र से संबंधित वाला ये विज्ञापन है। सरगुजा बस्तर का विज्ञापन भी वेबसाइट में अपलोडेड है, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं इस वेबसाइट में, ठीक है। नियम तो वही रहेगा उनके लिए भी, बस वहाँ निवासी निवासी का बस मैटर है वहाँ। तो सबसे पहले पदों की संख्या स्पष्ट रूप से देख लीजिए। और ये जो पदों की संख्या है ये है रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़, दुर्ग, राजनांदगांव क्षेत्र का। बस्तर सरगुजा का इसमें इंक्लूड नहीं है, उसका नोटिफिकेशन अलग है, क्योंकि वहाँ स्थानीय निवासी को ही लिया जाना है। उनका लिंक, ऑनलाइन लिंक भी अलग रहेगा और वहाँ उनको जो निवास प्रमाण पत्र है सरगुजा संभाग या बस्तर संभाग का, वो उनको अपलोड करना होगा। तो चलिए यहाँ का देख लेते हैं मैदानी क्षेत्र का, जैसे रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़, दुर्ग, राजनांदगांव क्षेत्र का। तो परिचालक लाइन के सीधी भर्ती के बैकलॉग सहित प्रवर्गवार पदों का विवरण इस प्रकार है। देखिए, अनारक्षित में 609 पद है, अनुसूचित जाति एससी में एक सौ पैंसठ, अनुसूचित जनजाति एसटी में दो सौ उनसठ, अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी में 170, टोटल 1200 पदों पे भर्ती होगी। यहाँ पे पहला पॉइंट है कि जो छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी होगा, बस्तर संभाग, दुर्ग संभाग, बिलासपुर संभाग, पांचों संभागों में के पांचों संभागों में से कोई भी अप्लाई कर सकता है। अभी जो विज्ञापन आपको बताया जा रहा है उसमें परिचालक लाइन के कार्य क्या होते हैं, तो ये महत्वपूर्ण है, जो बहुत लोगों का प्रश्न था। तो यहाँ पढ़ लीजिए कि परिचालक लाइन के पद पर नियुक्त कार्मिक को, यानी कि व्यक्ति को परिचारक श्रेणी एक दो लाइन एवं लाइन सहायक श्रेणी एक दो को आवंटित कार्यों में सहायता के साथ विद्युत वितरण प्रणाली के निर्माण एवं रख रखाव से जुड़े ऐसे सभी मैदानी कार्य करने होंगे। मैदानी कार्य फील्ड वर्क पहले ही बताया गया था, जिसमें शारीरिक श्रम की भी आवश्यकता होती है। सीढ़ी या अन्य सामान एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाना, बिजली के खंभे खड़े करने हेतु गड्ढा खोदना, खंभे पे चढ़ना, उपकरणों को लगाना एवं लाइन रख रखाव से जुड़ी सभी मैदानी कार्य सम्मिलित होंगे। परिचारक लाइन के पद पर नियुक्त कार्मिक अर्थात व्यक्ति को पाली या शिफ्ट में भी कार्य करना होगा। कार्य की प्रकृति को देखते हुए महिला एवं दिव्यांगजन उक्त पद हेतु अपात्र हैं। तो महत्वपूर्ण चीज़ें यहाँ स्पष्ट हो गई। अब आगे देखते हैं। वेतनमान या सैलरी के बारे में आप लोग पूछ रहे थे, तो यहाँ पे मानदेय दिया जाएगा, स्टाइपेंड। परिचालक लाइन के पद पर पे मैट्रिक्स एस वन रुपये चौदह हज़ार आठ सौ से तैंतीस हज़ार। परिचालक लाइन के पद पर चयनित उम्मीदवार की नियुक्ति परिवीक्षा पर की जाएगी। परिवीक्षा के निम्नानुसार स्टाइपेंड देय होगा। प्रथम वर्ष में सत्तर प्रतिशत, द्वितीय वर्ष में अस्सी प्रतिशत, तृतीय वर्ष में नब्बे प्रतिशत और चौथे वर्ष से पूरा सौ प्रतिशत मिलेगा। परिवीक्षा अवधि में उपर्युक्त मूल वेतन पर अन्य भत्ते कंपनी के नियमित सेवक की तरह प्राप्त होंगे। ठीक है, ये इम्पोर्टेंट है। परिवीक्षार्थी की अन्य सेवा शर्तें पावर कंपनी के परिपत्र के अधीन होगी। पाँच अप्रैल 2021 के।
अगले नियम को हम देखते हैं, आयु सीमा। ये भी महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसके बारे में बहुत क्वेरीज और क्वेश्चंस आते हैं। तो कब गणना करना है? दिनांक 1 जनवरी 2021 की स्थिति में गणना करना है। न्यूनतम आयु 18 वर्ष है। आरक्षित वर्ग के लिए अधिकतम 40, अनुसूचित यानी कि एससी के लिए 45, अनुसूचित जनजाति अर्थात एसटी के लिए 45, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 45। स्पष्ट हो गया, यही है, दे दिया गया है स्पष्ट रूप से। परंतु किसी उम्मीदवार को किसी भी एक या एक से अधिक आधार पर छूट का लाभ दिए जाने के उपरांत भी अधिकतम आयु सीमा 45 से अधिक नहीं होगी। भूतपूर्व सैनिकों के लिए विशेष रूप से जो छूट मिलता है वो लागू होगा। अब अगला हमारा टॉपिक है शैक्षणिक योग्यता, जिस पे बहुत प्रश्न आ रहे थे, वो भी यहाँ पर स्पष्ट हो जाता है। ये तो आपको क्या चाहिए, आवेदन जमा करने की अंतिम दिनांक अर्थात कि 20 यानी कि 20 सितंबर 2021 या उससे पहले आप 10वीं उत्तीर्ण होना चाहिए, ठीक, बस और कुछ नहीं, सिर्फ 10वीं उत्तीर्ण। तो ये हो गया। अब अगला है आरक्षण। तो आरक्षण का जो लागू होता है वैसा उसमें लागू होगा, ऑलरेडी बताया गया है कौन से कैटेगरी में कितने पद हैं और भूतपूर्व सैनिक को कितना मिलेगा, ये सब। दिव्यांगजन तो इसमें एलिजिबल है नहीं, तो भूतपूर्व सैनिक के लिए है। और S T S C O B C. आवेदन कैसे करें, तो आवेदन करने के लिए शुरू में ही बताया गया है कि ऑनलाइन आवेदन करना है। 21 अगस्त 2021 से दोपहर 12 बजे के बाद W W W dot C S P C dot C O dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन करना है, बस। आवेदन शुल्क क्या है, तो देखिए, अनारक्षित एवं अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी वर्ग के लिए 300 रुपये और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति उम्मीदवारों के लिए 200 रुपये, ठीक है। ऑनलाइन ही पेमेंट करना रहता है, debit card, credit card, net banking, UPI, online आवेदन, ऑनलाइन पेमेंट, यही सुविधा है। आवेदक आवेदन शुल्क किसी भी स्थिति में वापस नहीं किया जाएगा। आवेदन प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि आपको ऑलरेडी बताया गया है, दिनांक 20/9/2021, मतलब 20 सितंबर 2021 रात्रि 12 बजे से पहले तक। चयन प्रक्रिया जो महत्वपूर्ण प्रश्न था सभी का, वो भी यहाँ पे स्पष्ट हो जाता है कि चयन प्रक्रिया क्या होगा। तो दोस्तों एग्ज़ाम नहीं होगा, पिछले वीडियो में एग्ज़ाम होगा ऐसा बताया गया था, जो कि अनुमान था। यहाँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन में लिखा है कि परिचालक लाइन के पदों के लिए प्राप्त ऑनलाइन आवेदन पत्रों के अनुसार उम्मीदवारों के कक्षा दसवीं में प्राप्त कुल अंकों के प्रतिशत का सत्तर प्रतिशत प्रदान किए जाएंगे। मतलब दसवीं में जो आपका प्रतिशत है उसके आधार पर मेरिट सूची बनेगी। दसवीं में प्राप्त प्रतिशत को का वेटेज है सत्तर प्रतिशत। उसके बाद तीस प्रतिशत जो वेटेज वे, वेटेज रहेगा वो अनुभव का रहेगा। देख सकते हैं एक वर्ष से तीन वर्ष का जिनको अनुभव है उनको बीस अंक बोनस मिलेगा, तीन वर्ष से अधिक अनुभव वालों को तीस अंक बोनस मिलेगा। तो सत्तर प्रतिशत दसवीं के अंक पर है और तीस प्रतिशत आपके अनुभव पर है। ठीक, ताकि ऑनलाइन आवेदन के दौरान सिरोपरि अनुज्ञा एवं अनुभव प्रमाण पत्र निर्धारित स्थान में अपलोड किया जाए। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि ऑनलाइन आवेदन के समय आपको अनुभव प्रमाण पत्र अपलोड करना होगा, निवास प्रमाण पत्र अपलोड करना होगा, दसवीं की अंक सूची अपलोड करना होगा, जाति निवास सब अपलोड करना होगा। तो ये तैयार रखें। उम्मीदवारों के कक्षा दसवीं में प्राप्त कुल अंकों के प्रतिशत का सत्तर प्रतिशत अंक तथा उपर्युक्त उप पैरा में उल्लेख अनुसार अनुभव के बोनस अंक के योग के आधार पर निर्मित प्रावीण्य सूची में से विज्ञापित पदों की प्रवर्गवार संख्या के तीन गुना उम्मीदवारों को दस्तावेज सत्यापन एवं शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। तो शारीरिक दक्षता परीक्षा भी होगा, क्योंकि ऑलरेडी आपको लाइनमैन या परिचारक लाइन के कार्य के बारे में बताया गया है, तो शारीरिक दक्षता परीक्षा होगा। ठीक है, कितने लोगों को बुलाया जाएगा? तीन गुना, क्योंकि शारीरिक दक्षता परीक्षा में भी बहुत लोग कट जाएंगे। दस्तावेजों के सत्यापन में पात्र पाए गए उम्मीदवारों की शारीरिक दक्षता परीक्षा ली जाएगी। शारीरिक दक्षता परीक्षा के पूर्व उम्मीदवारों का प्रारंभिक तौर पर स्वास्थ्य परीक्षण किया जाएगा और उक्त परीक्षण में योग्य पाए जाने पर उम्मीदवार को शारीरिक दक्षता परीक्षा में शामिल किया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा पूर्णतः परीक्षार्थी के जिम्मेदारी पर होगा और उन, उनसे सहमति पत्र ले लिया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा में कोई अंक नहीं होगा, सिर्फ अर्हता के लिए होगा, मतलब दिखाना होगा कि आप दक्ष हैं या नहीं, बस कोई अंक नहीं होगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा केवल अर्हकारी है, मतलब उसमें आपको दक्षता दिखाना है बस। तो क्या क्या शारीरिक दक्षता परीक्षा में होता है? तो 20 मिनट में सीढ़ी की सहायता के बिना 13 मीटर ऊंचे खड़े विद्युत पोल पर चढ़ने की परीक्षा, 15 मिनट में 25 किलोग्राम वजन की बोरी लेकर आधा किलोमीटर चलने की परीक्षा, ये दो चीज़ें होंगी। शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल उम्मीदवारों की उपर्युक्त उप पैरा में उल्लेख अनुसार प्रावीण्य सूची निर्मित की जाएगी। प्रावीण्य सूची में से छत्तीसगढ़ शासन के आरक्षण रोस्टर के अनुसार विज्ञापित पदों की पूर्ति की जाएगी। अंक प्रतिशत की गणना दशमलव के बाद दो अंकों तक की जाएगी, मतलब दशमलव के दो अंकों तक प्रतिशत को लिया जाएगा। अंक प्रतिशत समान होने की स्थिति में उम्मीदवारों के जन्म दिनांक अर्थात आयु के आधार पर वरीयता दी जाएगी। अंक प्रतिशत एवं जन्म दिनांक जन्म दिनांक समान होने की स्थिति में उम्मीदवारों के नाम के अंग्रेजी के प्रथम अक्षर के आधार पर अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में उम्मीदवारों की वरीयता निर्धारित की जाएगी। ठीक, अब आगे एक महत्वपूर्ण और है इसमें अनुबंध एवं सुरक्षा निधि। आप अगर चयनित हो भी गए तो पचास हजार आपको सुरक्षा निधि जमा करना होगा। अनुबंध अवधि समाप्ति के पश्चात सुरक्षा निधि वापस कर दी जाएगी। अनुबंध अवधि चार वर्ष की होगी। यदि परि परिवीक्षार्थी परीक्षा अवधि में पावर कंपनी की सेवा से त्याग पत्र देता है तो सुरक्षा निधि जब्त कर ली जाएगी। मतलब चार साल के लिए आपको काम करना होगा, नहीं तो पचास हज़ार छोड़ना होगा। अन्य शर्तें, उम्मीदवार विज्ञापन में आरक्षणवार पदों की स्थिति का अवलोकन करके ही ऑनलाइन आवेदन करे। उम्मीदवार को ऑनलाइन आवेदन करने, शारीरिक दक्षता परीक्षा में सम्मिलित होने व सफल होने मात्र से विज्ञापित पदों पर नियुक्ति की पात्रता नहीं होगी। पावर कंपनी को विज्ञापित पदों की संख्या में वृद्धि या कमी करने अथवा संपूर्ण चयन प्रक्रिया निरस्त करने का अधिकार है। परिचालक पद की भर्ती की चयन प्रक्रिया में किसी भी स्तर अथवा उम्मीदवार की नियुक्ति के पश्चात यह ज्ञात होता है कि गलत है, तो ये सब है सामान्य सी चीज़ें हैं जो लिखा हुआ है। अगर आपको कोई भी सहायता चाहिए विभागीय, तो ऑनलाइन आवेदन हेतु सहायता के लिए कार्यालयीन दिवस में समय प्रातः साढ़े दस से संध्या साढ़े पाँच बजे तक दूरभाष क्रमांक इसमें संपर्क किया जा सकता है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल।